साल 2010 में हुए ताड मेटला नकसली हमले में गोरखपुर के भगराई गाउं के लाल प्रवीन राय शहीद हो गए थे अपने माता पिता की तीन संतानों में सबसे बड़े प्रवीर ने देश सेवा की शपत लेते हुए साल 2002 में केंदरी रिजर्व पुलिस बल जोईन की थी नौकरी के आठ साल ही हुए थे कि उन्होंने अपना सबसे बड़ा फर्ज निभाते हुए सरवोच बलिदान दिया नकसली हमले में लड़ते लड़ते अपनी जान गुर्बान कर दी वो दिन याद करते ही परिवार दर्द में डूब जाता है वो बच्चा रो पड़ता है जो अपनी पिता की शहादत के वक्त मा की कोख में था मैं अभी पढ़ाई करता हूँ पोर्थ बेटा आपकी पापा एक बीर जैनी के बारे में आपने कुछ सुना है घर में कोई लोगों ने बताया आपको क्या बताया है किसान पिता के बेटे की दिल में सेना में शामिल होने का सपना था बेटे की चाह देखते हुए पिता से जो बना वो किया जिस दिन प्रवीन राय का चैन सी आरपिएफ में हुआ पूरे परिवार में खुशी का माहौल था प्रवीन अपने घर में कमाने वाले इकलोते सदसे थे उनकी कमाई से ही संयुक्त परिवार की गुजर बसर हो रही थी गोरफूर के प्रवीन राय नकसली हमले में बर्ष 2010 में सहीद हो गए थे च्छै अपरेल 2010 की ये घटना है और च्छै अपरेल आने वाला है उनके इस सहादत दिवस को उनका परिवार पुरी सिद्धत के साथ मनाता ही है उन्हें याद करता है उन्हें सद्धा सुमन अर्पित करता है उनके लिए जो कुछ भी बन पड़ता है वो दाने पुणे का भी कारे करता है कमाने वाले वह यह की थे पुरा परिवार उनके उपर निर्भर था सरकार भी हमसे कही थी कि यह यह करवाएंगे लेकिन आज तक कोई भी सुधा ना कोई कुछ दिया ना लिया गाओं में स्कूल है हमारे प्राथमिक विद्याला है उनके नाम से हो गया होता यह भी मैंने सिच्छा मंत्री को लिखा था लेकिन वो भी आज तक कोई काम नहीं हुआ शहीद गेट के लिए भी का गया था वो भी नहीं पूरा हुआ शहीद के परिजन प्रशासन और नेताओं के द्वारा दी जाने वाली घुशनाओं को याद दिलाते हुए गाओं के प्राथमिक स्कूल का नाम शहीद के नाम से करने प्रवेजद्वार और शहीद की प्रतिमा लगाने की मांग पिछले 11 सालों से करते आ रही है लेकिन न तो कोई नेता सुन रहा है न है स्थाई प्रशासन बड़े पिता कहते हैं जब शहादत हुई थी तब जन प्रतिनिधियों का मेला लगा था बड़े बड़े वादे हुए थे जो आज तक हकीकत में नहीं बदल सके है प्रवीन राय के परिवार को CRPF से मिलने वाली मदद और अनुकंपा को प्राप्त करने में चार साल लग गए शहीद को सम्मान देने के लिए जिनके उपर जिम्मेदारी थी चाहे वह स्थानिय प्रशासन से जुड़े लोग हो या गाओं के प्रधान ETV भारत की तरफ से सभी से संबर्क साधा गया लेकिन पंचायत चुनाओं की व्यस्तता में ऐसे लोग कुछ भी बोलने से बचते रहे प्रवीन जहां भी है उनकी शहादत हमेशा गर्व से भरती रहेगी मुकेश पांडे ETV भारत गोरखपुर